असलाम अलेकम दोस्तों शाहनवास स्क्यूर प्रोपटी के प्लेट फॉर्म से एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजर है आज हम आपको लेक सिटी के एक दस मलेक ब्लॉक M5 का विजट करवाएंगे होप सो आपने ये वीडियो पसंद आएगी ये जो ब्लॉक है ये 242 प्लॉड पर मबनी है छोटा सा ब्लॉड है पॉसेशन अवेलिबल है यहाँ प्लॉड प्राइस जो है वो तकरीबन 70 से लेके 85 तक है आप यहाँ पे फॉरण प्लॉड लेके फॉरण घर बना सकते हैं यहाँ पे सबसे अच्छी बात यहाँ है कि यह चोटा सा ब्लॉड जो है यह स्क्योर्टी परपस की वज़ए से बॉंडरी बॉल के अंदर है यहाँ पे एक 45 फिट की रोड है और बाकी जुतनी भी रोड्स है वो 30 फिट की रोड्स है घर बने हुए है ओपसो जब आप विज़ड करेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा कि यह कितना ड्वेल्प हो चुका है आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि जितनी भी नई आने वाली वीडियोस हैं वो सबसे पहले आपको मिल सकें मैं गाहे बगाहे मुक्तरिफ सोसाइटी हों की वीडियोस बनाता रहता हूँ और वो आप तक पहुंचे आपको पता हो के कौन सी सोसाइटी कितनी डिवेल्प हो चुकी है ताकि आप असानी से वहाँ पर इंवेस्टमेंट कर सकें या घर ले सकें प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें लेफ साइड पर नीचे दिये गए हुए सबस्क्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ बेल आइकोन को भी जितनी भी नहीं आने वाली वीडियोज हैं वह सबसे पहले आपको मेल सकें आये मैं आपको विजट करवाद ये M5 का गेट इसमें और मेंटर हो रहे है इसमें जिस 45 फिट रोड की मैंने बात की है वो ये वाला रोड है इसे में बुलेव और भी कह सकते हैं ठीक है और बाकि जितने भी रोड एस में 30 फिट के रोड से हैं ये सीधा चला जाता है मैं आपको लेफ साइड से जाके पिर हम गूल के आगे से आएंगे इसमें दस मले के प्लॉट्स हैं यहां पर प्लॉट्स प्राइज जो है वो तकरीबन सेवन्टी से लेके 85 तक है सेवन्टी लेक से लेके 85 लेक तक है यहां पर काफी गर्बन भी चुके हैं और कुछ गर्बन भी रहें आगे किसी भी ब्लॉग में अगर जैजा लिया जाए कि लेक सिटी के किस ब्लॉग में सबसे ज़रा किन्सक्शन हो रही है तो इस वकद एम फाइव में हो रही है जद उसमले कह रही है यह बहुत छोटा ब्लॉग है दो सो बतालीस प्लॉट है टोटल इसमें इस साथ यह गौफ पोर्स लगता है लेकिन हर ब्लॉग की यहां बॉंड्री वॉल उसके बाहर पिर दूसरा ब्लॉग स्टार्ट होता है यह security purpose के लिए बुड़ा अच्छा है यहां पर manage बहुत अच्छी होती है यहां पर security बहुत बिंबितर है यहां पर underground wiring है पानी, gas, बिजली बिजली तो यहां से जाती नहीं है तो कि लेक्षिटी की अपनी बिजली है वापरा की बिजली नहीं है यहां पर कि लाओ कि अजुए ही यहां यह काफी कर बन चुके है कि अजुए है कि प्लम में थू आए ओन को हाए है तो को को मेरा है सिदा कर दो इसका बहुत अच्छा है गए अगा इसका बहुत अच्छा है यह अब पिर उसी 45-fitt रोड पे आगे है यह इसमे एक चोटा सा बार्क है यह अच्छा है यह अच्छा बहुत अच्छा है यह अच्छा लोगी लोगी आगे है एक चोटा साज विजड मैं करवा रहा हूँ आपको वन बाई वन ब्लॉक का मैं करवाया करूँगा आपको एक हफ्ते के अंदर मैं आपको दो तीन व्लॉक्स का विजड करवा दिया करूँगा यह उपडेट करता रहाएगा अगर आप में से किसी ने भी लेग सटी के अंदर दस मले का फ्लाब लेना हो या ऐपने घर लेना हो तो आप सक्योर प्रपरटी जो लेक से अंदर ही हमारा फ्लाबद ले सकते हैं हमारे पास यहां पे प्लॉट्स भी अवेलेबल हैं गर भी अवेलेबल हैं आप सेल कर सकते हैं यह हम वापस जा रहे हैं एम फाइव से बहार निकलेंगे एक चीज में और आप को बता दूऊ 5 के अंर से ही M7 को रास्ता जाता है यह वाला जो रास्ता है егоla यह आम 7 को भी जाता है यह जतने भी आगे गर बने हुए hai cavity będą extraordin Canadian तो इस M5 के अंदर से हम M7 को अबर की जा सकते हैं मजीद आपको यह है कि अगर आप में मजीद कोई इन्फरमिशन लेनी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं तो हम आपको बेहतर यहां पर गाइड करेंगे इन्शाला यह फिर हम तबारा 45 फिट रोड पर आगे हैं मैंने आपको बताया कि यह छोटा सा ब्लॉक है और खुबसवत ब्लॉक है लेक सिटी के अंदर यह एक 10 मुले का M5 के नाम से एक ब्लॉक है M5 से हम बाहर जा हुए जब हम इसमें एंटर होते हैं तो सबसे पहले हम गॉफ कोस की तरफ सी एंटर होते हैं यह एरिया सारा गॉफ की तरफ जाता है गॉफ ब्लॉक गॉफ व्यू की तरफ यहां पर भी गड़ बन रहे हैं मैं आपको रॉंड बोड तक लेके चलता हूँ ता कि आपको समझ आदा है कि यह एम फाइव को किस तरफ से जाते हैं यह एटी फिटी रोड है जो में राउंड बोड के तरफ जाती है जो सैनमा और फ्रॉबल स्कूल के पास निकलती है जाते हैं वहां पे लेक्षटी माल के नाम से एक लाजा भी बन रहा है यहां तक हमारा जो आज का विजड था जो मैंने आपको करवाया है इन्शाला होपसो के नेक्स्ट आपको और भी अच्छी मालूमात दूँगा मैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके आपको मैं अपडेट करता रहा हूं जी अल्ला हाफीज थैंक यू